गुद मॉर्निंग नमस्कार फादरादेग विद्यारती हैं चाहिए टांथ के हैं चाहिए ट्वाज़ के हैं चाहिए एड़त के हैं शबका एब फिर आपके अपने यूट्व चैनल स्टी सुन पॉइंट पे स्वागते कर प्रक्राइब क्लास का एक वीडियो डाला था मैंन दिमाज में आता है कि मुझे कुछ ने कुछ एक्स्ट्रा करना चाहिए तो आज मैं क्लास 10 के लिए वीडियो लेकर के आया हूं आज मिनिम्म दो वीडियो आए हूं चैप्टर नम्बर 14 गार चैप्टर नम्बर 14 RBSC बूर्ट क्लास 10 इंपोर्टेंट से इंपोर्टेंट यह चैप्टर है क्योंकि इसकी जो मार्किंग है जो नम्बरिंग है वो आपकी है ग्यारा नम्बर की यानि जो मार्किंग आपको टैंथ बूर्ड में लेकर आनी है उसमें सबसे इंपोर्टेंट जो रोल अदा करती है वो चैप्टर है आपका पॉर्टिंग जिसका नाम है में मौट मीडियन कैंट्रे प्रवर्ति के माहभूस इसके अधर मात्य है मात्यक है बहुलक है इसमें दो कॉस्टन बड़े और दो सब्सक्राइब के चांसेज है तो मेरा इतने भी इस्टुडेंट्स मेरा वीडियो देख नहीं है आप इसको सहर कीजिए ताकि आगे ज्याद सब्सक्राइब का सामना ना अगर्णाबन तो चलते हैं अपने आज के टॉपिक के उपर जैसे कि मैंने लिखा हुआ इंपोर्टेंट एलोल एक्जाम मात्य मात्य पहूलक थोड़ा सा पहले लिख लेता हूं ताकि टाइम आपका खराब ना हो मात्य मात्य को डिनोट किया और पसे है ऐसे सुबहने लिख सकते हैं तो ऐसे मैं एक्स बार स है यह आगे जोसिए मेने पर रखा है इसको बोलते हैं Sigma Sigma F X upon Sigma F यह formula है माध्यट को इंगलीज में बालते हैं median L plus N upon 2 minus C F bracket बंग into H इस सारी बता हूँगा L क्या होता है N upon 2 क्या होता है C F क्या होता है सारी बाते बता हैं बहुलक का इंगलीज में नाम होता है मोड जब लेंट वर्स में चले जाओगे तो इसको जड़ से दिनोट किया जाएगा तेकिन फिला आप 10 ग्लास के स्टुडेंट है तो द्यान दखें इसको आपको पता है इसके सारे कॉस्टन साब करते हो इसके अलावात छोटे कॉस्टन भी आते हैं एक नमर के दो नमर के तो वह भी मैं आपको खोड़ा साब बता हूंगा इसल दखें का मतलब हें कव्यार मधित हिंदी र anarchी फृपन टोटल संख्या बाता हो के ट्रीजोटी संख्या किसे और मतलब होता है घर फ्रिक्वेशNow को पड़ता है तो तोटल शाख्र ओक्तर संसे मतलता है हमोसी में सांपड़ आंट का एकट North आपके देखते हैं माध्य को कैसे आपको सॉलू करते हैं इससी में इस तरह से आपके बोडर को स्वालों और नहीं के चांसे रहेंगे यहां लिखा हुआ है 2, यहां लिखा हुआ है 4, यहां लिखा हुआ है 5, यहां लिखा हुआ है 6 Simple question की बात कर रहा हूँ Frequency में यहां 3, यहां 5, यहां 2 और यहां 1 और आपके सामने question पूछ लिया गया, मत दे लिया करो Find the mean, mean के यह formula F और X F और X, X मतलब चर्कामान जो आपके सामने यह रहा, F आपके सामने यह रहा F और X के पीछ में किसी प्रकार का कोई sign नहीं है Advance F को X से क्या करना है, multiply, यानि कि गुणा दोनों के आगे एक दिशान किया हुआ है, ऐसे उल्टा M का, देख सकते हैं, सोया वाई यह, इसको बोलते हैं, सिग्मा Mathematic में इसका मतलब हो गया, प्लस करना Mathematic में इसका means हो गया, प्लस करना तो F X, यानि F और X के बीच में कोई sign नहीं है इसका मतलब F और X को आपस में क्या करना है, multiply करना हमें सारा काम according to formula करना है, ऐसा नहीं है कि questions को solve करना सुरू कर देना है, ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है तो देखते हैं, आप चाहिए दोसको ऐसा भी लिख सकते हैं, अभी मैंने ऐसे लिखा हुआ F X, यहांपे लिखा मैंने F O X, यानि 2 को 3 से multiply किया, 6, 5 को 4 से multiply किया, यानि 20, 5 को 2 से multiply, गुना यानि 10, और 6 को 1 से multiply, गुना यानि 6, 3 तो जाए 6, 5 और 20, 5 तो जाए 6, अब formula कहत है, इसका sigma कीजिए, sigma यानि plus कीजिए, तो हम इन सब को plus कर लेते हैं, आप चाहिए तो आसानी से, तसली से आपको इनको plus करना है, क्योंकि यह जो chapter है, important होने वाला है, आप लोगों के लिए, 6 और 6 बार, 1, 2, 3 and 4, 42, तो आप चाहिए तो इसको यहांदे लिख सकते हैं, sigma 42, अब कहरा है, F का भी sigma करना है, यानि F को भी plus करना है, तो यह F की लाइन रही है, हमारी plus करते हैं, 5, 3, 8, और 2, 10, और 1, 11, यानि इसको plus करते हैं, कि जना आता है, 11, 2, 1, 3, 5, 3, 8, 3, 11, हम चाहिए तो इसको यहां लिख सकते हैं, sigma F बराबर, 11, यहां तक समझ में आ गया होगा, अब आगे चलते हैं, पूर्ट करना है, formula, sigma F x बटा sigma F, एक बात का ध्यार रणना है, x बार equals to sigma F x upon sigma F, इसी भी subject में, जब भी कोईशी question को आप solve करोगे, तो equals to के नीचे equals to, यानि बराबर के नीचे बराबर आना चाहिए, आगे पीछे question नहीं होना चाहिए, जो examiner होता है, उसके ओपर negative असर जाता है, तो बराबर के नीचे बराबर, sigma F x है हमारा 42, और sigma F है हमारा 11, 42 को हम 11 से divide कर सकते हैं, 11 में जाएगा 11, 30, 33, टू में से 3 जाता नहीं है, एक carry कर लेते हैं तो या रहेगा 9, या रहेगा पॉइंट यहां आया 0, प्लस मैंस तो आपको आते होंगे 10 क्लास से या बरीक्लास होगे इस ब्रेंट होगा 11, 8, 88, 10 में जाएगा 2 पॉइंट लगा हुआ है, या 0 फिर बन टाइम जाएगा, पॉइंट के बाद में minimum आपको 2 डिजित लेकर के आने हैं, तो हमारा अंसर हो जाएगा 3, 8, 2, 1, आपको बडापर के नेचे बिल्कुल बडापर रखना है, यह आपके सामने में आपको पूरा completely करके बताया, इस प्रकार से एक कॉस्टर आपके बोर्ड में confirm आये था, आने करा confirm ही आये था, चांस भी नहीं कह सकते, मौश्टी प्रकार देखे हैं तो उसमें वाध्या पूछा गया है, यह था simple question, जिसको इस तरीके से करना है, इसमें x दे रखा था, f दे रखा था, multiply करना है, formula लगाना है, और solve करना है, कोई दी कतनी है, आगे चलते हैं, अब question वो हो सकता है, माध्या के अंदर, जिसके अंदर distribution हो, distribution यानी work की करते हो, अभी तक तो आपके सामने x दे रखा था, आप multiply करते, answer आ जाता है, अब इस प्रकाल से आ सकता है, हिंदी में लिखावा हो सकता है, और English में लिखावा हो सकता है, class, और यहां लिखावा हो, f, आपका, अब एक सोटा सा question हम मन से ले लेते हैं, आपके जो 14.1, 14.2, चैप्टर जो है, 14 नमर चैप्टर के एक लास, इस वीडियो को गोर से देखने के बाद, आप अपने book case दिने भी question है, उनमें से 90% तक आप आराम से कर पाऊगे, आप बार बार इस वीडियो को देखेंगे, किसे multiply कर रहा हूं, कौन सा formula लगा रहा हूं question में क्या पूछा गया है, तो मेरा विश्वास है, आपके ये 11 नमर का चक्तर कहीं नहीं जाएगा, और जो बच्चे weak हैं, जिनको ये डर लग रहा है, कि मैं पास कैसे होंगा, नमर कैसे आएंगे, उनकी clear no doubt लिए नमर आएंगे, और जो student थोड़े से दिमाग से ठीक है, या तो वह इशार है, intelligent है, उनका अच्छे से revise हो जाएगा, अब वर्यट में देखेते हैं, question इस पर का से आ सकता है, 4 से 6, 6 से 8, और 8 से 10, एक थोटा सा question लिया है मैंने, frequency आपके आ सकती है, 2, 3, 5, इस तरह से question है, आपके सामने, अब निकालना क्या है, मात दे हैं, इन पी में वोले मी, इसमें वोले, तुमी, निकालना क्या है, मात दे हैं, मीर, और मात दे का फॉर्मूला, आपको पता है, अभी आपन लिखा, सिग्मा एफ, एक्स अपान सिग्मा एफ, अब ये फॉर्मूला, एफ हमारे पास है, एक्स एफ हमारे पास है, एक्स फॉर्मूले के हिस्स को सॉल्व करने के लिए, हमारे पास एक्स होना चाहिए, लेकिन हमारे पास एक्स नहीं है, हमारे पास तो वरग है, क्लास है, हमें सबस्क्राइब क्या करना पड़ेगा शाम दाम धंड भेड किसी भी एक्स लेकर आना है और एक्स लाने का तरीका जो आपको गुरूप दे रखा है जो आपको गुरूप दे रखा है जो आपको क्लास दे रखी है जो आपको वरक दे रखा है इन दोनों नमबर्स को आप क्या करना है दोनों करना का करना कि से धोसे और दोसे करना है दूसरी फासा में ये कर सकते हैं इन दोनों के बीज में जो नमबर आता है इन दोनों के जो नमबर आता है वैसे बीकल में अगर इन समका साखनु सब्ध मॉआ करके бог तो हम दोनों को प्लॉच करके दो से डिवैड करेंगी और एक्तिव यू लेकल दिया 2 को और 4 को मैंने प्लस किया तो मेरा आया 6 और 6 को मैं 2 से डिवाइड करता हूँ तो मेरा आता है 3 4 को और 6 को मैं करता हूँ प्लस तो मेरा हो जाता है 10 यानि 10 और 2 से डिवाइड करता हूँ तो आ जाता है एक हम उद्वास धाक में प्लस करता है जोड़क स्याओं आफ उस नीचान से हमाइद खांग ऐसको भूल सो जानन वैसा हो गई है जैसे पहले वाड़ा हुमने किया था प्रकाल का क्वेश्टन आ सकता है मिल्मक्न क्यान मन देता है अब फोब लेकर हिसाब से हमें फोब्ला क्याता है एफ एफ पॉर्फ एक्स लेक्स परकाल सी मॉटिप्लाइट तू तू थीज़ा शेक्स श्यां फिप्टेन यानि 15 फाइधित 935 यानि 45 चेक कर लो खो से खबेशा करना चीह है मैथमाटिक क्या है यह आलवेज चू क्रॉस्ट्राइक त्री टूजाश एक तिन गोन इछ है पांच तीजा पुट्वित पांच त्रीज पंद्रा पांच ते प्रेंटीस फाइप स्याम्टा थाटिफ फाइफ पांच नो पैंटरा इस फाइफ ना फॉटिफाइफ आधिश्च उन्हाट दो तस वन जिवावन दो वन आधा पॉट्स चैकर लेते हैं पांच द स्थाट पंद्रा और और युट्रेंट दो दो रिख तीन च्छाँ और चार तरस फॉमुला करता है एफ का भी सिग्मा करना है यह पोगी प्लस करना है यह आपका एफ आका प्ल अब आप इसको असानी से कर सकते हो एकस बाल इकोस टुछीमा एफट्स न बंट मार नहीं है आंपको विअ फित्वीजर से दिवाइद करेंगी वइं जीरो वएं को फिफिटीन से डिवाइड करूंगा पंदर शक नपर वण वण पाइंट जीरो फिर श्रेवार जाएगा नए प्रिविच था फाइब सेवंजा एकसो पांच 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 लगा हुआ है फिजिगोव पंदृतियां प्रताइब यानि पॉइंट के भूआएगा 6.73 और यहां लिखेंगे अंसर यह लिखेंगे यह यह लिखेंगे यह लिखते हैं यह छोड़ेते इतना इस गया लिखना चाहिए यह जो माझे बताया आपको हंड्रेड परसेंट इसमें से एक सवाल आने के अपके चॉंसेज हैं और आहिए कि था आपका माध्य का सवाल अब बात करते हैं नेक्स्ट याने की माध्य के अगला लिए अपने बहुलक आप बने रहेंगे कंटीनियू जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने एक वर्ड लिखा हुआ है पहला टॉपलेट आपका क्लिर हो गया अपके सेकेंड इसका नाम है बहुलक बहुत इजी है मेन से भी इजी है अब बहुलक के अंदर क्या करना है बहुलक का मतलब होता है सबसे ज्यादा बारंबार्था बहुलक का मतलब होता है सबसे ज्यादा बारंबार्था यानि सबसे हाइस्ट फ्रिक्वेंजी इस नम्मल है वहाइस्ट फ्रिक्वेंजी इस आलवेज मोड जिस संक्या की सबसे ज्यादा बारंबार्था होती है वह हमेशा भूलक को नहीं प्रका 3211 इस प्रकार से कॉमा लगे लेती है बीच के अंदर और कॉस्टन फूच लिया जाता है कि इसका बहुलत गया थो नहीं पता है इसका बहुलत क्या हो अब बहुलत निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना है इसको असेंडिंग और इसको छोटे सी बड़ा इसको आरो ही क्र 2 टाइम तूर इसके बाद में आए हुआ है थ्री के टाइम है वान एंट नवन तूर इसके यह जोड़ के देखिए फ्रिक्वैल सी को दो तो चार तो है और चाहर दस एक दो टेफ चार पांच छे साथ आठ नो एक तस एक तूर आइक ताइम तो वान तो त्री फोर और फा कि अब इस्वकार से आपने इसको लिखा यह आपका ये कौई पना बबार सबसे ज्यादा keys सबसे ज्यादा बारंबारता कितनी हैं पाच किसकी है एक की अंसोर लिखते समय हम क्या करेंगे लिखेंगे हाइस फ्रिक्वेंसी इस यहां लिखेंगे सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा बारंबारता कितनी हैं फाइफ सो इन्दी मीडियम अता है बार इतना मोड यानी हिंदी मीडियम लिखेंगी बहुलक यहां यानि जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा होती है उसकी सामने वाले जो संख्या होती है वो हमेसा मोर उता है पेपर में आढ़के चांसेज रहते हैं इस प्रकार से कोशन देख करके और पूछ लेते हैं और करे वाद इस प्रकार से भी दिखा हुआ सकता है एक्स और आप से पूछ लिया जाता है कि इस पर बाल वारता या इसकी सवी बहुलक है वह बताई ये था पहुलक सिंपल अब बात करते हैं फोर्मूले वारे की किसे निकालते हैं कि देखिए दुबारा से मैं एक सवाल लिका है आपके सामरे इसका भी अबने क्या निकालना है आप यानि इंगलीज मीडियों के लिए क्या है मॉर्ड से वारा हुझ यह बुक का इंद भी निये लेकिन जो बुक में कॉस्चन है वो सारे के सारे ऐसे हैं अब किसी भी कॉस्चन को उठाकर देख लेजी सारे कॉस्चन इसी प्रकार कहते हैं मीन फाइन करो माध्या निकालो सारे कॉस्चन कहते हैं बहुलत निकालो या भी सारे कॉस्चन माध्या निकालो तो जाना परेशान होने की जहुत नहीं है दिमाग में ज़्यादा डिप्रेशन में माइंड को डाइवर्ट नहीं करना है सिर्फ तरीके को समझना है तरीके को आप समझ लोगे तो आपका दो इस चैप्टर के पॉस्टरों बहुत रच्छे जाएंगे और नो डाउनि आप उनको गलत नहीं रहता है संख्याई फीगर चाहिए कुछ भी हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता इंपॉर्टर्स है हम चीए फॉर्मूला पता होना चाहिए तो बहुलत हमने देखा सिंपल अब देखते हम फॉर्मूले का बहुलत सबसे आसान कुछ एक्स फाइंड नहीं करना कुछ नहीं लिखना होता डाइक्ट फॉर्मूला यहां पर लिख लो एक एम बराबर एल प्लस ताकि फॉर्मूला लिख लो ताकि आपको थोड़ा सा मैं समझा सब्सक्राइब कि अब लुए अब लेस्ट फवर्मूला अब यह जो पात कहता हूं उस पर काइम रहना है सबसे जाना बारा मारता हूं तो सबसे आना बारा मारता कितनी है च्यार लिखो शबसे यह लेंग्रेज बहुत जलूर ही सबसे अधेग बारा मारता हूं और यहाइच फ्रिक्वएंसी कि इतनी है फोल लिको लेंग्वेज आपको लिखने पड़ेगी है हाइस फ्रिक्वेंसी ज्यादा बारंबारता फोल अता है यानि कि सो गुरुप कौन सा हो गया दस से पंदरह यानि वरक कौन सा हो गया दस से पंदरह इसे अब जो सबसे अधित बारंबारता होती है उसको माना जाता है एफ One यानि एफ One किता है आपका चार एक से पहले क्या आता है हमेशा जीरो एक से पहले क्या आता है जीरो यानि एफ जीरो कितना हो गया हमारा तीन और एक तुब बाद में कह आता है दो यह लोग एक टू तो कितना हो गया हमारा एक सबसे ज्यादा वारम लाटता एक वन एक से पहले आता है जीरो तो जीरो एक के बाद आता है दो तो क्लियर कोई दित कर नहीं है अब यह सारी वैल्यूज हमें क्या करनी है फॉर्मुले करना पूट करनी है पहुत इसी अब बहुत आसान है अधिसे बड़ी समझे नहीं करना होगा इसलों बताया ही नहीं तो लोग बता दें अल का मतलब लोग इस रही लिमिट निमने शीमा चोटे वाली लिमिट वड़ां बंच अन्यान दस सब सब्सक्राइब कौन सी है ряд तस छोटी सरेणी कौनमे जी है धस करना बहुत प्रक mayo südney कितना 13 Wow टूए एफ़न तू और एफ़न के बीस में कोई साइग इसका मतलब करना है तो टू इफ़ने कितना है फोर मईनेंस धिल्स फिर कितना है तो बता लेते हैं अब 1015 के गुरूप से निकलेगा एल भी गुरूप से निकलेगा है तो नों के बीच में कितने का है दस से सीधा पंद्रा हो गया ग्यारा बारा तेरा सब्दा पंद्रा अब चाहूं तो बैठा भी सकते हैं यानि कि एक्स कितना है आपका जानबूज के नहीं दिखें आई कॉस्टन करवाते समय आपको बतंबाद दिमाग में ज्यादा देगा हैस्ट कितना अब इसको सौल करत प्लस प्लस पोर उसे थरी गया वन पोर टूजा एट माइनस थ्री माइनस वन पार्ट यागे आप उपर से थोड़ा में डालेता हूं ताकि आपके दिक्कत ना हो अब 10 का 10 प्लस वन का वान रेकेट एट में से थ्री गया फाइफ पांस पांस में से गया चार इंटू कितना है वाइट प्लस हमेशा पहले मुल्किप्लाइब होता है बौड़ मास का नियों सब को द्यार नखना चीए फांस एकम पांस बटा चार और पांस में रगा पाज एकम चार एकम चार एक पॉइंट जीरो फॉर टूजा एट तू पॉइंट लगावाए जीरो और फाइब तूइंट रहा है यानि कि पहले मुल्टिप्लाई उसके बाद डिवाइड यानि एक कम पहले यानि 10 प्लाइस इस वन पॉइंट टूफाइड यहां गड़ बड़ करते हैं बहुत सारी पहुत बंदें अरे बया यह सिंगल संख्या है सिंगल डिजी टेल स्कुबाद पॉइंट जीरो जीरो कि तनी भी ड़ा सकते हो कोई फॉरह निक पड़ेगा आज यह वाले संख्या पॉइंट के नीच प्लस, का विष्या जयान रखना है माइनेस करो विषया घ्शैन रखना है माध्या कि बात की माध्य प्रकार से निखा लेंगे यह पाईट वीडियो है यह को देखना है और हन्रेट परसेंट आपके गोड़ केoue सोख्या फैर्ट पूछा जा chocolate आओF से रिलेटेग अब यह वहीं पोगलक की और मात्यक की बार अब आपका एक रह गया मात्यक और एक रहले आपका कल की दुमादे जो हो सकता है नेट्ट वीडियो में या शाम को या कल में लेकर क्या हो आपको मैथ के एक्जाम होने से पहले पहले मोस्टली में वो चक्टर्स आपको यूट्यूब पे करवा दूंगा जिनसे आपके अच्छे नंबर या पास होने ही पास आने से आपके हो जाएंगे माच जाएंगा सवाल आप करके देखेंगे 14.1 से बहुलक आप करके देखेंगे आपको 14 नंबर से और 108 परसाइंट गारंटी है इनका कॉस्तन बोर्ड में आएका और बिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्यू जैवारत और ज्यादा ज् थैंक्यो पूस्ए है झाल झाल झाल